हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 18 का बेटा 5, डेवलपर बेटा 5 एप्पल ने रिलीज कर दिया है और अगर आप पब्लिक बेटा पे हो तो पब्लिक बेटा 3 भी आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। ये अपडेट क्यों रिलीज किया एप्पल ने, क्या है इसमें नया, क्या खास है, सब चीजें एक एक करके चेकआउट करेंगे। और जो लोग चल रहे हैं iOS 18.1 beta 1 पे, डेवलपर बेटा 1 पे, वो लोगों को फिक्र करने की जरूरत नहीं क्योंकि आप इससे आगे चल रहे हो। क्यों दो अपडेट्स यहाँ पे आ रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे 18.1 बेटा 1 जो आया है वो सिर्फ और सिर्फ 15 प्रो और प्रो मैक्स के लिए आया है अभी फिलहाल, क्योंकि एप्पल इंटेलिजेंस सिर्फ यही दो फोन अभी फिलहाल सपोर्ट कर रहे हैं और शायद आगे भी यही दो फोन सपोर्ट करेंगे। लेकिन जो फोन iOS 18.1 को अभी फिलहाल सपोर्ट नहीं कर रहे उनके लिए एप्पल यहाँ पे iOS 18 का बेटा 5 रिलीज कर चुका है। तब यहाँ पे 18 का जो बेटा 5 है इसके अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स एप्पल लेके आया है जो कि आपको 18.1 के अंदर नहीं मिलने वाले, तो वो फीचर्स भी हम एक एक करके यहाँ पे चेकआउट करने वाले। फोन यहाँ पे जो मैं अभी इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसपे मैंने अपडेट इंस्टॉल किया है, ये है मेरा iPhone 14 प्रो मैक्स। जो 15 प्रो मैक्स है उस पर मैं iOS 18.1 beta 1 चला रहा हूँ। तो यहाँ पे iOS 18 beta 5 का जो अपडेट का साइज आया है वो आया है 1.38 जीबी का। थोड़ा सा फर्क हो सकता है, डिपेंड करता है आप कौन से अपडेट से इस वाले अपडेट पे अपडेट कर रहे हो। अगर आप iOS 18 के पब्लिक बेटा 1 से या डेवलपर बेटा 3 से अपडेट कर रहे हो तो 8 जीबी का अपडेट आपको देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप पब्लिक बेटा 2 से या डेवलपर बेटा 4 से अपडेट कर रहे हो तो आपको 1.38 जीबी का अपडेट देखने मिलेगा। मैंने इस वाले फोन के ऊपर पब्लिक बेटा 2 जो था उससे यहाँ पे अपडेट किया है, क्योंकि ये वाले फोन पे 14 प्रो मैक्स पर मैंने iOS 18 का पब्लिक बेटा इंस्टॉल किया था। iOS 18.0 beta 5 update करने से पहले का यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख लीजिए, इसमें iOS version 18.0 ही है क्योंकि सारे वर्जन ये 18.0 के ही चल रहे हैं। अवेलेबल फ्री स्पेस है 615.62 जीबी का। बिल्ड नंबर के एंड में यहाँ पे के आपको देखने मिलता था पहले, और modem फर्मवेयर था 3.02.03। अपडेट करने के बाद 18.0 ही है, 615 जीबी है, लेकिन 0.97 हो गया, यानी कि अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ गया है, जो कि एक अच्छी चीज है। iOS 18 में सभी अपडेट्स के अंदर अवेलेबल फ्री स्पेस अपडेट करने के बाद बढ़ रही है, इससे मैं काफी खुश हूँ। अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको जो बिल्ड नंबर है उसके एंड में एफ नजर आएगा और एक नया modem फर्मवेयर भी यहाँ पे हमको देखने मिल रहा है जो है 3.02.06। अब इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है एक एक करके चेकआउट करते हैं। सबसे पहली चीज जो इस वाले अपडेट में आई है न्यू और बहुत ही अच्छी चीज है, वो है यहाँ पे डिस्ट्रैक्शंस हटाने का एक नया ऑप्शन। अभी क्या होता है, जैसे हमने ये वेबसाइट ओपन कर लिया और यहाँ पे हम स्क्रॉल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं आप एक एडवर्टाइजमेंट आ रहा है जो हमको बिल्कुल भी पसंद नहीं है, हमको डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, रीड करने में हमको प्रॉब्लम कर रहा है, स्क्रीनशॉट लेने में भी ये एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे आ जाता है। आप इसको क्लोज करने जाते हो तो फिर गूगल वाला आ जाता है, गूगल एड्स का। तो आप इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको टैप करना है, हाइड डिस्ट्रैक्टिंग आइटम्स करके लिखा है, इस पे टैप करना है। अब आप स्क्रीन पे जहां कहीं भी टैप करेंगे उसको आप हटा सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल एनिमेशन के साथ। तो सपोज मुझे ये नहीं चाहिए तो यहाँ पे देखिए हाइड करके आया, इसमें मैं टैप करता हूँ और ये हवा हो गया, बिल्कुल रेत जैसे उड़ जाती ना हवा में, वैसा ये उड़ गया। और मुझे जो है यहाँ पे ये नहीं चाहिए तो मैं इसको हाइड कर सकता हूँ और मेरा काम हो गया तो मैं यहाँ पे डन पे टैप कर दूंगा और यहाँ पे जो हिडन चीज है वो यहाँ से बिल्कुल गायब हो गई। जैसे मैं यहाँ पे फुल आर्टिकल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे सपोज ये जो कुछ आया है मुझे पसंद नहीं, मैं हाइड करना चाहता हूँ इसको, तो अगेन मैं हाइड डिस्ट्रैक्टिंग आइटम करूंगा, इस पे टैप करूंगा और हाइड कर दूंगा। देखिए ये भी जो है गायब हो गया एक बहुत ब्यूटीफुल एनिमेशन के साथ और यहाँ पे मुझे बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्शन देखने नहीं मिल रहे। अब यहाँ पे कोई न्यूज का वेबसाइट खोल के देखते हैं जिसमें काफी सारे एड्स और बहुत सारी चीजें होती है जो हमको डिस्ट्रैक्ट करती है, उसमें ये कैसे काम करता है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा और अच्छे समझ में आएगा आपको। देखिए यहाँ पे बड़ा सा एडवर्टाइजमेंट है, इसको मैं हाइड डिस्ट्रैक्ट आइटम पे जाता हूँ, उसके बाद जो है यहाँ पे इसको हाइड पे टैप करता हूँ, ये हाइड हो गया। ये एडवर्टाइजमेंट को हाइड पे टैप करता हूँ, ये भी हाइड हो गया। और यहाँ पे मैं विदाउट एडवर्टाइजमेंट अपना जो भी देखना चाह रहा हूँ ये वेबसाइट के ऊपर वो देख सकता हूँ और ब्राउजिंग कर सकता हूँ। फोटोज एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे आपने देखा होगा कि क्रॉसल होता था जहाँ पे हम लेफ्ट राइट स्वाइप कर सकते थे और ये क्रॉसल जो है यहाँ पे अभी भी मौजूद है 18.1 में। तो यहाँ पे इस तरीके से हम स्वाइप करके देख सकते हैं अलग अलग चीजें, लेकिन यहाँ पे वो चीज हटा दी है। तो शायद ये एप्पल कुछ नए चेंज के लिए वर्क कर रहा है या क्या कर रहा है इसके बारे में तो आगे ही हमको पता लगेगा कि आगे वाले अपडेट्स में ये है या नहीं, लेकिन अभी फिलहाल ये चीज एप्पल ने यहाँ पे किया है। फोटोज एल्बम में ही आप नीचे चले जाते हो एकदम, तो यहाँ पे आपको कस्टमाइज एंड री ऑर्डर करके इस तरीके का लिखा आ रहा है, जहाँ पे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे भी वो क्रॉसल जो होता था वो मिसिंग आपको नजर आएगा और यहाँ से आप कस्टमाइज एंड री ऑर्डर कर सकते हैं। जो चीजें आपको दिखानी है फोटो एल्बम में नहीं दिखानी है वो यहाँ से ऐड कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। और क्या होता है डिस्ट्रैक्शन भी होता है लोगों को, बहुत सारी चीजें समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूज है, तो इसको सब ऑफ करके रखिए। जो सिर्फ रिसेंट फोटो या ऐसा कुछ रखना है आपको तो वो सिर्फ दिखाते रहेगा। होम पेज पे आ गए आप और यहाँ पे टैप किया आपने तो आपको पता है ये सारे आइकन्स जो है जेगल करने लग जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं एडिट का टैब। एडिट में जब हम जाते हैं तो हमको ऐड विजेट और कस्टमाइज का ऑप्शन आता था, लेकिन अब यहाँ पे एडिट पेजेस का भी ऑप्शन आ गया है। इस पे टैप करके आप इस तरीके से पेजेस को एडिट कर सकते हैं। अगर आपको पेज यहाँ पे नहीं चाहिए ऑफ कर दीजिए, चाहिए तो रखिए, डिलीट करना तो डिलीट कर सकते हैं। जो चीज हम यहाँ पे इस तरीके से इस मोड में जाके यहाँ पे टैप करके भी कर सकते थे, तो लोगों को यहाँ पे समझ में नहीं आता, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, हिडन जैसी चीज हो जाती है यहाँ पे, तो इसलिए उसको एप्पल ने ऊपर भी ऐड कर दिया। तो एक नया चेंज है यहाँ पे। एप्पल मैप्स का भी आइकन यहाँ पे एप्पल ने अपडेट कर दिया है, नया आइकन आपको देखने मिल रहा है और फाइंड माई के लिए भी आपको एक नया आइकन देखने मिल रहा है। आगे ये कंटिन्यू होता है नहीं पता नहीं, लेकिन इस वाले अपडेट में तो है ही। सेटिंग्स के अंदर वाईफाई में जो आपका वाईफाई नेटवर्क है उसमें आप चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको प्राइवेट वाईफाई एड्रेस करके देखने मिलेगा, जिसके अंदर एक मेन्यू भी है। ये मेन्यू के अंदर आपको आप चाहे तो ऑफ रख सकते हैं प्राइवेट वाईफाई एड्रेस को, फिक्स्ड रख सकते हैं या फिर रोटेटिंग रख सकते हैं, जिसमें बार बार वो चेंज होते रहेगा। तो ये भी नया मेन्यू यहाँ पे ऐड हुआ है with multiple options. Control centre में भी कुछ आइकन्स के अंदर चेंज आया है। यहाँ पे ऐड कंट्रोल में हम चले जाते हैं। सबसे पहले वो आइकन चेक करते हैं जो हम बहुत टाइम से देख रहे थे, ब्लूटूथ वाला, वो आया नहीं था, बस ब्लूटूथ टॉगल ऑन ऑफ करने का एक ऑप्शन था जो अभी तक एप्पल ऐड नहीं किया, इनफैक्ट उसको हटा ही दिया यहाँ से। तो ये भी एक चेंज है। और भी यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सारे आइकन्स के अंदर चेंज आया है, जैसे लो पावर मोड का आइकन जो है थोड़ा सा अलग नजर आ रहा है और थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी जैसा यहाँ पे आपको देखने मिलेगा इन आइकन्स में। सेल्यूलर डेटा के लिए भी यहाँ पे आपको एक नया आइकन देखने मिल रहा है, ये मोबाइल डेटा वाला। क्विक नोट का ऑप्शन आपको कंट्रोल सेंटर में तो देखने मिल रहा है, लेकिन अगर आप लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन ऑप्शंस में जाते हो और यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे टैप करते हो और यहाँ पे अगर आप क्विक नोट ऐड करने जाते हो तो यहाँ पे क्विक नोट का जो ऑप्शन है वो गायब है। तो ये बग हो सकता है, हो सकता है एप्पल आगे जाके यहाँ पे लेके आए वापस। सीरी एक बार चेक करके देखते तो यहाँ पे सीरी जो है वही पुरानी चल रही है, जो एप्पल इंटेलिजेंस वाली सीरी है वो यहाँ पे हमको नजर नहीं आ रही है। How much is one plus one, तो यहाँ पे सीरी से अगर आप कोई क्वेश्चन पूछते हो, इस तरीके का कोई कैलकुलेशन पूछते हो, तो यहाँ पे आपको कॉपी करने का ऑप्शन भी आ गया रिजल्ट, फिर आप कहीं भी पेस्ट कर सकते हो उसको। कुछ स्प्लैश स्क्रीन भी है, जैसे नोट्स आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक नया स्प्लैश स्क्रीन आपको देखने मिलेगा कि नोट्स में क्या न्यू है, ऑडियो ट्रांसक्रिप्ट का ऑप्शन है, रिकॉर्ड और ट्रांसक्राइब कर सकते हो ऑडियो को, नोट्स में मैथ्स का ऑप्शन है नोट्स में जो मैं पहले बता चुका हूँ, कोलैप्सिबल सेक्शंस है और हाईलाइटिंग है। ये तो सारे नए फीचर्स थे दोस्तों। अब इसमें जो Bugs है और जो बग सॉल्व हो गए वो भी चेकआउट करते हैं। इस अपडेट के अंदर भी अगर आप वॉलपेपर में चले जाते हो तो यहाँ पे ऐड अ न्यू वॉलपेपर पे जाएंगे तो iPhone 15 प्रो, प्रो मैक्स के जो वॉलपेपर्स थे वो यहाँ से गायब है और यहाँ पे बस iOS 18 के और ये कलेक्शन वाले ऑप्शंस आपको देखने मिलेंगे। सेटिंग में अगर आप चले जाते हो, यहाँ पे एक बार सेटिंग को क्लोज करके मैं आपको बताता हूँ। सेटिंग में चले जाएंगे और यहाँ पे हम सीरी ओपन करेंगे और जैसे ही यहाँ पे सीरी हम ओपन करेंगे, यहाँ पे देखना ऊपर की तरफ एप्पल इंटेलिजेंस वाला आपको यहाँ पे कुछ देखने मिलेगा, लेकिन वो गायब हो जाएगा इंस्टेंटली। मैं देखता हूँ, ट्राई करता हूँ इसका स्क्रीनशॉट लेने का। सीरी पे टैप करते हैं और यहाँ पे देखिए फट से गायब हो गया, मुझे स्क्रीनशॉट लेने नहीं दिया उसने। आपको एप्पल इंटेलिजेंस करके लिखा आता है सीरी के अंदर। अगर मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिए एप्पल इंटेलिजेंस सीरी, लेकिन वो अभी इस फोन के लिए अवेलेबल है ही नहीं, ना इस अपडेट के अंदर है। तो ये बग है छोटा सा। और सीरी के ऊपर भी कुछ लिखा होता है तो वो भी यहाँ से गायब है। कुछ बग सॉल्व भी हुए, जैसे यहाँ पे जो स्टिकर्स हम एक लाइन में ऐड कर सकते थे वो यहाँ पे अभी जो है फिर से ऐड कर सकते हैं, बीच बीच में गायब भी हो जाता है, तो ये यहाँ पे जो है वापस आ गया है। और एयर ड्रॉप का अगर आप प्रॉब्लम फेस कर रहे थे तो एयर ड्रॉप भी जो है काफी क्विकली अब काम कर रहा है। देखिए यहाँ पे मैंने इस पे क्लिक किया और इंस्टेंटली ये सेंड हो गया। Release notes भी एक बार देख लीजिए आप, यहाँ पे बहुत सारे इश्यूज जो है एप्पल ने इसमें रिजॉल्व किया है। तो एक एक चीज करके जो है रिजॉल्व करते चला जाएगा एप्पल, जब तक के नए आईफोन्स लॉन्च नहीं हो जाते और जब तक के फाइनल स्टेबल वर्जन आ नहीं जाता। तो अभी भी लिस्ट जो है बहुत लंबी है, इसमें आपको बहुत सारे Bugs भी देखने मिलेंगे और बहुत सारे Bugs जो है आपको रिजॉल्व भी देखने मिलेंगे। देखिए मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ, बहुत ज्यादा लंबी लिस्ट आपको देखने मिलेगी। यहाँ पे बहुत सारे इश्यूज होते हैं एप्पल जो रिजॉल्व करते रहते हैं, जैसे टी मोबाइल यूजर्स यूएस वालों के लिए इनका वाईफाई कॉलिंग इशू जो है रिजॉल्व किया है। ऐसे एक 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 करके सारे इश्यूज रिजॉल्व किए जाएंगे। अब Battery चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे Battery में चलते हैं, Battery हेल्थ एंड चार्जिंग में जाते हैं और यहाँ पे मैक्सिमम कैपेसिटी इस फोन की 92% ही है, 92% ही थी। ये iOS 17 का जब बेटा वर्जन आया था पिछले साल इसी टाइम पे, एक साल हो गया उस बात को, उस टाइम पे 92 हो गई थी और 92 पे ही अभी तक मेंटेन्ड है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और क्योंकि ये ऐसा इसलिए भी होता है कि मेरा प्राइमरी फोन नहीं है, इतना यूज नहीं होता है, मेरा प्राइमरी फोन जो 15 प्रो मैक्स बन चुका है। बाकी Battery life के बारे में यहाँ पे मैं बता नहीं सकता आपको, क्योंकि 18.1 का बेटा 1 जो है उसको टेस्ट करके मैंने आपको बताया, 17.6 का स्टेबल वर्जन जो है वो टेस्ट करके बताया, लेकिन इसका टेस्ट जो है हम नहीं कर पाए Battery life के लिए, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि उसका हम टेस्ट कर चुके थे और आपको बता चुके थे कि iOS 18 beta 4 के अंदर कैसी Battery life आ रही थी। तो ये पब्लिक बीटा 2 था, अभी ये आया है, तो आगे जाके जो है हम इसका कुछ अपडेट का टेस्ट करेंगे तो आपको बताएंगे। Storage और Network, यहाँ पे नया modem फर्मवेयर आया है, तो अब तो देखिए टेस्ट करने वाली बात है। एयर ड्रॉप तो बेटर काम कर रहा है, वाईफाई, ब्लूटूथ, मोबाइल डेटा अभी फिलहाल सही से काम करे, आगे क्या होगा ये तो हमको पता नहीं है जब तक कि हम टेस्ट नहीं करते, तो इसके बारे में मैं ज्यादा कुछ कमेंट नहीं करना चाहूंगा। नया modem फर्मवेयर आया है तो इसको मैं टेस्ट जरूर करना चाहूंगा। और यहाँ पे रही बात Storage की, तो जैसे मैंने आपको बताया Storage जो है वो इंक्रीज हुआ है, यहाँ पे कोई इसमें दिक्कत नहीं है। और सिस्टम डेटा देखिए यहाँ पे 1.07 जीबी का है, जैसा मेरा 15 प्रो मैक्स में रहता है, हालांकि फ्लक्चुएटिंग होता है, ऐसा कुछ नहीं कि आपका भी इतना रहेगा तो आपका फोन परफेक्ट है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन कम से कम रहेगा तो अच्छा है, बाकी ज्यादा भी थोड़ा हो गया तो इतना कोई डरने वाली बात नहीं होती। ओवरऑल Performance इस वाले अपडेट का जो है ठीक ही लगा मुझे, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे अभी फिलहाल तो नजर नहीं आ रही, ओवर हीटिंग वगैरह लग नहीं रही, थोड़ा वार्म टू टच जरूर है क्योंकि अपडेट अभी अभी इंस्टॉल किया है, इसके बेंचमार्क्स वगैरह मैंने निकाले हैं। बाकी यहाँ पे अगर बेंचमार्क्स की बात कर ले हम तो बेंचमार्क्स आपको दिखा देता हूँ, मैंने बिफोर और आफ्टर दोनों निकाल के रखा है। सीपीयू की हिस्ट्री में चलते हैं और यहाँ पे देखिए 25, 63, 6428 था, ये 15 प्रो मैक्स नहीं है, 14 प्रो मैक्स है, इस बात का ध्यान रखना। और अभी है 25, 69 और 6429।
तो सिमिलर ही है, रिजल्ट जो है बहुत ही सिमिलर आए हैं, कोई फर्क नहीं, उन्नीस बीस का फर्क भी नहीं बोल सकते आप इसको। और यहाँ पे वही जीपीयू का स्कोर अगर मैं दिखाऊं आपको और इसकी हिस्ट्री में लेके चलो तो 22,897 था, लेकिन अभी सरप्राइजिंगली हजार पॉइंट बढ़ गया, 23,838 हो गया, जो कि काफी अच्छा स्कोर है 14 प्रो मैक्स के लिए। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस में आपको कोई प्रॉब्लम वैसे अपडेट में देखने नहीं मिलना चाहिए। Upcoming updates क्या कुछ हो सकते हैं, तो इस हफ्ते के अंदर ही आपको 18.1 का बेटा 2 देखने मिल सकता है, इसमें एप्पल इंटेलिजेंस के कुछ और फीचर्स आएंगे या नहीं भी मिल सकता है, हो सकता है नेक्स्ट वीक ही आए। और नेक्स्ट वीक आपको इसका ही जो बेटा 6 है वो देखने मिल सकता है, या हो सकता है कि वो और अगले हफ्ते में जो है एप्पल पुश करे। तो ये वीक और नेक्स्ट वीक जो है ये काफी अपडेट से पैक हो सकता है, इट इज पॉसिबल। 7.6 भी बहुत लोग चला रहे हैं, तो वो कैसा चल रहा है आपका अपडेट? मेरे हिसाब से तो बहुत फैंटास्टिक अपडेट है iOS 17.6 वाला, Battery life के लिए खास करके। वो अगर आप चला रहे हो तो उस पर रहिए, उसको एंजॉय कीजिए और इसके वीडियोस जो है हमारे चैनल पे चेकआउट आप करते रह सकते हैं। क्या आपको iOS 18 डेवलपर बीटा 5 या पब्लिक बेटा 3 जो आने वाला है उस पर अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? मुझे लगता है अगर आप बेटा 4 पे हो या पब्लिक बेटा 2 पे हो, आपको ये वाले अपडेट पे जाना चाहिए। और ये डिस्ट्रैक्शन हाइड करने वाला जो फीचर है इसको जरूर चेकआउट करना चाहिए। मुझे ये वाला फीचर जो है पर्टिकुलरली इस वाले अपडेट में बहुत अच्छा लगा। जैसे ये यहाँ पे ऐड है, इसको इस पे टैप करके हाइड हमने कर दिया और मैजिक से जो ये ऐड है ये हट जाता है बिल्कुल। और यहाँ पे हमें क्लीन जो पेज है उसको एंजॉय कर सकते हैं और रीड कर सकते हैं। आपको कैसा लगा दोस्तों ये वाला अपडेट मुझे कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.